ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक है कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
अरे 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 अरे, क्या कर रहा है? इधर इधर इधर, हम बोल रहे हैं तेरे बीजू का।
उतला बोल रहा है?
हाँ, पक्षियों से तो हम खेत को बचा लेते हैं, पर इन घातक रसायनों से कैसे बचाएं?
मतलब?
देख बेटा, तू जो ये अंधाधुंध रसायन मिलाता है ना मिट्टी की सेहत बिगड़ने लगी है और जब माटी ही कमजोर पड़ जाएगी तो उपज कैसे सेहतमंद होगी? हाँ? अरे पहले ऐसा नहीं था, पूछना अपने बड़े बुजुर्गों से, कैसे फसल लहलहाती थी शुद्धता झलकती थी हाँ माटी भी तंदुरुस्त और लोग भी अरे अब पहली वाली बात कहाँ?
पर अब तो सब यही डाले हैं।
सब नहीं आज भी लाखों जागरूक किसान परंपरागत विधि से फसल उगा रहे हैं खर्चा कम और उपज की कीमत भी बेहतर पा रहे हैं रे बेटे <laughs> एक्सपीरियंस से बता रहे हैं धूप में बाल सफेद नहीं किए हैं हाँ।
सच है? ठीक है भाई, मैं भी आज से जैविक खेती शुरू करूंगा।
माटी से प्रेम की परंपरा है परंपरागत खेती।
आकाशवाणी दिल्ली का एफएम गोल्ड चैनल सुन रहे हैं आप सौ दशमलव एक मेगा हर्ट्स पर, और कार्यक्रम किसान की बात में ढेर सारी जानकारियां और ऐसी ऐसी जो प्रश्न है हमारे किसान मित्रों से जो जुड़े हुए होते हैं, उन प्रश्नों के सवाल लेकर आज हम हाजिर हैं। मैं हूं आज के अंक में कोमल भारती
और मैं निरंकार करिए स्वीकार हमारी ओर से नमस्कार।
नमस्कार।
कोमल, हमारे जो किसान भाई हैं उनको अपने जो खेती किसानी का काम है पूरे साल जब उनका चलता रहता है तो अलग अलग स्तर पर बहुत सारे उन्हें ऐसे साधन लेने पड़ते हैं।
जी।
कुछ बीज है, खाद है, इसके अलावा जो इंसेक्टिसाइड हैं, पेस्टिसाइड्स हैं, बहुत सारी चीज़ें उनको खरीदनी पड़ती है और पूरे साल उनको पैसे की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि फसल तो पककर तैयार होती है। गन्ने की फसल है एक साल में आएगी, गेहूं की फसल तीन चार महीने के बाद आएगी। जिस तरह से उसका खर्चा होता है उसी तरह उसको उसमें इन्वेस्ट करने के लिए भी पैसे की लगातार ज़रूरत पड़ती है।
बिल्कुल, और ये जो पैसे की ज़रूरत होती है इसके लिए हमारे बहुत सारे किसान मित्र ऐसे होते हैं बहुत जगहों पर जो कि कर्ज लेने के लिए साहूकारों के चक्कर लगाते हैं और वो कहते हैं कि वो साहूकार का कर्ज नहीं उतरता है और सिर्फ ब्याज ही ब्याज वो पीढ़ी दर पीढ़ी या साल दर साल चलता चला जाता है। तो हमारे किसानों के इसी दर्द को समझते हुए सरकार ने एक बहुत ही अच्छी योजना की शुरुआत की हुई है।
बिल्कुल, क्योंकि जो आपने जिक्र किया साहूकार हैं, जब वो पैसे देते हैं तो उसमें ब्याज बहुत ज़्यादा लेते हैं, लेकिन भारत सरकार ने किसान क्रेडिट कार्ड योजना चलाई है जिसके द्वारा हमारे किसान भाई बैंकों से ऋण ले सकते हैं जो कि बहुत ही कम दर पर मिलता है और इन कार्ड्स को बनाने का तरीका भी बहुत ही आसान है।
जी।
इस पूरी बातों की जानकारी देने के लिए आज हमने आमंत्रित किया है डॉक्टर प्रेमचंद जी को, जो वरिष्ठ वैज्ञानिक हैं अर्थशास्त्र एवं नीति अनुसंधान संस्थान, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा नई दिल्ली में। आज इनसे जानकारी लेंगे कि किस प्रकार से हमारे किसान भाई क्रेडिट कार्ड बनवाएं, किस प्रकार से इसको इस्तेमाल करें और क्या-क्या इससे हमें लाभ हो सकते हैं, विस्तार से जानेंगे। और इसके अलावा अगर आपके जहन में भी कोई ऐसा सवाल होता है कि आप उनसे कुछ जानकारी चाहते हैं तो विशेषज्ञ से सीधे आप टेलीफोन कर सकते हैं। उसके लिए हमारा वही जाना पहचाना नंबर है शून्य एक एक दो तीन चार दो एक शून्य आठ एक, यानी तेईस बयालीस दस इक्यासी।
जी। और इसके अलावा एक और टेलीफोन नंबर भी हमारे पास है जो कि शून्य एक एक दो तीन चार दो एक शून्य आठ तीन है। तो आपके मन में जितने भी सवाल हैं, क्योंकि किसान क्रेडिट कार्ड पैसा एक ऐसी चीज़ है जिसको लेते वक्त इंसान के जहन में बहुत सारे सवाल उमड़ते हैं कि वो ले सकता है, कितना ले सकता है, कितना उसे लौटाना होगा, किस ब्याज दर पर लौटाना होगा और सबसे ज़रूरी बात कि क्या क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। इन सभी सवालों के जवाब आज हम लेंगे डॉक्टर साहब से। डॉक्टर साहब, डॉक्टर प्रेमचंद हमारे साथ मौजूद हैं। तो डॉक्टर साहब, स्वागत है आपका कार्यक्रम में।
धन्यवाद कोमल जी या निरंकार जी।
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 किसान भाइयों को राम राम।
हाँ डॉक्टर साहब, सबसे पहले हम ये जानना चाहेंगे कि ये किसान क्रेडिट कार्ड योजना है क्या?
निरंकार जी, किसान क्रेडिट कार्ड योजना किसानों को सुविधापूर्वक ऋण मिले उसके लिए एक योजना उन्नीस सौ अट्ठानवे में लाई गई थी।
जी।
इसमें क्या है कि जैसे आपने बताया कि कर्जदार से बहुत ही ऊंची दरों पे, ऊंची ब्याज दरों पे काश्तकार को लोन लेना पड़ता है, इसके लिए सरकार ने ये योजना चलाई। समय समय पे इस पे बहुत सारे सुधार हो रहे हैं और ये काफ़ी कुछ हद तक अच्छी योजना बहुत अच्छी आ चुकी है।
जी अच्छा, जो किसान हमारे क्रेडिट कार्ड बनवाना चाहते हैं उसके लिए क्या-क्या ज़रूरी चीज़ें हैं?
हाँ जी। देखिए, किसान क्रेडिट कार्ड बनवाता है उसके लिए बहुत सरल तरीके हैं आजकल। पहले थोड़ा डिफिकल्ट था लेकिन आजकल बड़ा आसान कर दिया है।
कुछ मोटी मोटी चीज़ें हैं जिनकी ज़रूरत होती है। उसमें सबसे पहला है कि उसका एक आईडी कार्ड चाहिए, दूसरा उसका रेजिडेंशियल प्रूफ चाहिए और उसके बाद उसकी दो फोटो चाहिए और एक पेज का फॉर्म होता है, वो हर बैंक के पास होता है और जो Agriculture मिनिस्ट्री की जो वेबसाइट है उसके ऊपर भी या पीएम किसान की वेबसाइट है उस पर भी अवेलेबल, आसानी से अवेलेबल है एक पेज का फॉर्म।
जी।
बैंक को भी विजिट कर सकते हैं। इसके अलावा जो खेती से संबंधित या जो ज़मीन से संबंधित कागजात हैं उनकी ज़रूरत विशेष केसों में ही पड़ती है, सब जगह नहीं पड़ती।
जैसे खसरा खतौनी है।
खसरा खतौनी है उसकी ज़रूरत पड़ती है कि जहाँ पे उनको ज़्यादा लोन लेने के लिए, जैसे फॉर एग्जांपल अगर उसको एक लिमिट तक एक लाख साठ हज़ार तक का लोन में किसी तरह की कोलेटरल सिक्योरिटी की ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो उस केस।
हम्म। एक श्रोता लाइन पे आ गए हैं डॉक्टर साहब। हेलो।
जी हेलो।
हाँ जी, स्वागत है आपका कार्यक्रम में।
जी नारायणका साहब जी नमस्ते।
नमस्ते जी।
और बाकी मैडम को नमस्ते और डॉक्टर साहब को नमस्ते।
हाँ जी, कहाँ से बोल रहे हैं आप?
नमस्कार।
मैं जम्मू कश्मीर से राजेश कुमार बोल रहा हूँ।
जी राजेश जी, पुराने श्रोता हैं हमारे।
प्रश्न यह है कि जैसे मेरे पास पाँच बीघे जमीन है तो मैं क्रेडिट कार्ड बनाने के बाद मुझे सरकार से कितना लोन मिल सकता है?
हाँ देखिए, ये निर्भर करता है कि आप उसमें क्या फसल उगा रहे हैं। जनरली क्या होता है कि आ, हर स्टेट की या डिस्ट्रिक्ट लेवल पे एक कमेटी होती है, वो बताती है कि कितना लोन किस फसल के लिए मिलना चाहिए और वो आपकी खेती के ऊपर ही निर्भर करता है, मतलब कितना है। जैसे आपने पाँच बीघा ज़मीन बताई तो पाँच बीघा ज़मीन में पर बीघा के हिसाब से वो कैलकुलेट करके और उनकी रेट होती है उसके हिसाब से दिया जाता है और एक क्रेडिट कार्ड की लिमिट तय की जाती है। अब वो पाँच साल के लिए लिमिट तय करी जाती है तो उस लिमिट में क्या होता है कि फॉर एग्जांपल पहली साल अगर एक लाख की तय हुई है तो दूसरी साल उसमें एक लाख दस हज़ार, इसलिए दस परसेंट हर साल बढ़ा के और लास्ट में जो पाँचवें साल तक जो पहुंच जाती है उसको मैक्सिमम लिमिट बोलते हैं उसको, या उतनी ही आप विड्रॉ कर सकते हैं। लेकिन विड्रोवल से पहले जैसे हर साल की अलग अलग विड्रोवल होती है, जैसे पहली साल की आपको एक लाख है तो एक लाख ही विड्रॉ कर पाएंगे आप, नेक्स्ट साल एक पॉइंट दस या एक एक लाख दस हज़ार की विड्रॉ, इसी तरह से आपका विड्रोवल
जी।
बढ़ते जाएगी।
लिमिट बढ़ती है।
हम्म।
जी, उम्मीद करते हैं कि राजेश जी को उनके सवाल का जवाब मिल गया होगा। डॉक्टर साहब, एक और श्रोता हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर है। हेलो, नमस्कार, स्वागत है आपका कार्यक्रम किसान की बात में।
हेलो।
अपना नाम बताएं, कहाँ से बोल रहे हैं आप?
नमस्कार जी, मैं बब्बन यादव कुंडा प्रतापगढ़ से।
जी बब्बन जी, अपना सवाल करें।
किसान क्रेडिट कार्ड बना हुआ था और वो तीन चार साल तक चला, उसमें मैं सिर्फ खाद लेता था बस और कुछ नहीं लेता था। अब बाकी वो निरस्त हो गया है। अब दूसरी बार जब बनवाने जाता हूँ तो कहते हैं किसान भाई और ये खसरा खतौनी लेके आओ, उसके बाद फिर बनाएंगे।
तो सर क्या खसरा खतौनी न दिया जाए तो उसके बाद बन जाएगा?
हाँ बिल्कुल बन जाएगा। आप जिस ब्रांच में आपका अकाउंट है उस ब्रांच से एक बार कांटेक्ट करें और आ, मतलब आ, उनसे पूछें ज़रूर आपका समाधान हो जाएगा।
हाँ, क्योंकि जो बैंक फॉर्मेलिटीज़ हैं, जो कागज़ मांगेंगे वो तो देने ही पड़ेंगे।
हाँ तो
अच्छा, आपने बताया कि एक लाख साठ हज़ार तक तो खसरा खतौनी की देने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसके अलावा जो फॉर्मेलिटीज़ क्या क्या हैं?
फॉर्मेलिटीज़ में ऐसा है कि आ, बैंक में जाके कुछ बैंक ये डिपेंड करता है बैंक के ऊपर।
जी।
बहुत सारे ऐसे बैंक्स हैं जिन्होंने अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भी भी बना रखा है। आप उसमें अपनी डिटेल भरिए, जो एक पेज की डिटेल मैंने बताई, एक पेज की डिटेल भरते हैं, बैंक वाले फिर कॉन्टैक्ट करते हैं। जैसे नॉर्मल लोन के केस में भी होता है वैसे ही बैंक वाले कॉन्टैक्ट करते हैं, वो निरीक्षण करते हैं और उसके बाद में वो अपनी प्रक्रिया चालू करते हैं।
हम्म। क्या ये सभी बैंकों में उपलब्ध है?
ऑनलाइन सभी में ज़रूरी नहीं है, उसमें
नहीं नहीं, ऑनलाइन नहीं, क्या सभी बैंक क्रेडिट कार्ड देते हैं?
हाँ बिल्कुल। इसमें क्या होता है कि जो कमर्शियल बैंक हैं, जो उसके अलावा जो रीजनल रूरल बैंक है, ग्रामीण विकास बैंक जो बोलते हैं उनको, और जो कोऑपरेटिव बैंक है उनके भी यहाँ पे भी ये सब सुविधा है।
हम्म। हम्म।
तो डॉक्टर साहब इसके लिए पात्र कौन कौन से हमारे किसान होते हैं जो इस कार्ड के लिए अप्लाई कर सकें?
देखिए, इसमें तीन तरह की कैटेगरी होती हैं। एक तो जो इंडिविजुअल काश्तकार होता है वो अप्लाई कर सकता है, जैसे मेरे पास ज़मीन है और मैं अप्लाई कर सकता हूँ फॉर एग्जांपल।
जी।
हम्म।
दूसरा काश्तकार होता है जो लीज पे ले रखा है, किसी किराए पे ज़मीन ले रखा है, जिसने अपने एग्रीमेंट बना रखे हैं।
किराए पे जमीन ले लेता है। हम्म।
तीसरा जो आ, बोलते हैं उसको एक वर्बल या लीज होती है, जिसमें आ, कुछ किसान ऐसे होते हैं, बहुत सारे अपने किसान ऐसे होते हैं जहाँ पे लीज पे ले रखा होता है, उसमें लिखा पढ़ी नहीं होती है, तो वो भी ले सकते हैं।
लिखा पढ़ी नहीं करते हैं। हम्म।
इसके अलावा जो सेल्फ हेल्प ग्रुप हैं वो भी आ, उसको ले सकते हैं।
जी, तो वो कैसे साबित करेंगे अगर लिखा पढ़ी नहीं हुई है? बैंक मान लेते हैं।
देखो ऐसा है कि इसमें देखो उसमें उस केस में क्या होता है कि उसको जो जैसे मैं दूसरे के यहाँ खेती कर रहा हूँ तो मेरे पास अपने ज़मीन है, उसको वेरीफाई करते हैं, और अगर वो भी नहीं है तो भी वो उनका जो बैंक का है वो असेसमेंट करते हैं वो कि हाँ रियली इस तरह का कुछ, हाँ बिल्कुल जाके और बैंक वेरीफाई करता है हर चीज़ को।
हम्म। हम्म। वो जाके पता कर लेते हैं। अच्छा, एक और बात आती है कि इसमें कुछ किसान ऐसे हैं जिनकी उम्र बहुत ज़्यादा है या बहुत कम उम्र के भी किसान हैं, तो क्या उम्र का भी कोई हिसाब रखा जाता है?
हम्म हम्म। हाँ बिल्कुल, ऐसा है कि एक जो रेंज बताई जाती है और ये जो रेंज होती है उसमें 18 साल का जो हो गया है वो अपना लोन ले सकता है और वो 75 साल तक ले सकता है।
हम्म।
लेकिन इसमें एक बात होती है कि जो सीनियर सिटीजन होते हैं उनको अपना एक को बोरोवर बोलते हैं जिसको ऑप्ट करना पड़ता है।
जी।
और को बोरोवर वो होना चाहिए जो उसका लीगल हेयर जो बोलते हैं, जो उसका उत्तराधिकारी हो, वो होना चाहिए साथ में एक जो को बोरोवर।
उत्तराधिकारी हम्म। अच्छा, मान लीजिए कोई बहुत एजिड आदमी है, अस्सी साल का भी किसान हो सकता है, नब्बे साल का भी हो सकता है, तो उसको अपने उत्तराधिकारी को साथ में लेना पड़ेगा, मतलब दोनों को मिलेगा।
नहीं नहीं नहीं, वो पचहत्तर साल की मैक्सिमम एज लिमिट।
पिछहत्तर साल से ऊपर का अगर कोई है तो उसको साथ,
हाँ, नहीं नहीं, साठ से जो जो पचहत्तर साल के बीच में है उनको को बोरोवर, पचहत्तर साल के बाद में एलिजिबिलिटी नहीं होती है।
अच्छा, मतलब पिछहत्तर साल से ऊपर के अगर किसान हैं तो फिर तो उनके उत्तराधिकारी ही अप्लाई कर सकते हैं,
हाँ हाँ हाँ,
जी।
वो उनको नहीं मिलेगा।
डॉक्टर साहब, एक श्रोता हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर हैं, आइए पूछ लेंगे कि उनका क्या प्रश्न है। हेलो जी।
नमस्कार जी डॉक्टर साहब।
नमस्कार।
जी, अपना नाम बताएं, परिचय दें, कहाँ से बोल रहे हैं आप?
हाँ जी दिल्ली से बोल रहा हूँ जी गांव बाजितपुर दिल्ली से राजवीर।
जी, अपना सवाल करें।
जी।
हाँ जी पंद्रह बीघे ज़मीन है सर ये क्रेडिट कार्ड पे कितना पैसा मिल जाएगा जी?
पंद्रह बीघा जमीन में निर्भर करता है कि आपने क्या उगाना चाह रहे हैं और क्या उगा रहे हैं, उसके ऊपर निर्भर करता है।
नहीं नहीं सर ये ऐसा भी तो है ना क्रेडिट कार्ड मिल जाता है जैसे साल भर के लिए तीन हज़ार या पाँच हज़ार मतलब ब्याज के वो भरना पड़ता है बैंक में।
नहीं, बिल्कुल, वो उसके पीछे कहानी ये होती है कि उसमें ये ऐसे नहीं होता है, उसमें ये क्या फसल उगा रहे हैं उनका ब्यौरा दिया जाता है। कभी कभी हमको क्या होता है कि हम अप्लाई करते हैं, हमें से बैंक पूछता है और या वो अपना जो पटवारी होता है उससे इंफॉर्मेशन ले लेता है कि ये क्या किस तरह की फसल उगा रहे हैं। कभी कभी हम जब इस तरह की होती है तो हमसे नहीं बल्कि पटवारी से भी पूछ के किस तरह की होती है, तो वो फसल के बेसिस पे ही डिपेंड करता है।
जी।
कभी कभी अज्यूम भी कर लेते हैं वो।
हाँ राजवीर भाई, मतलब ये है कि आप जो सी फसल उगा रहे हैं उसके हिसाब से बैंक लोन की लिमिट तय करता है।
हम्म,
धान उगा रहे हैं तो कुछ अलग तय होगी, गेहूं उगा रहे हैं तो अलग होगी, ज्वार उगा रहे हैं तो अलग तय होगी।
बिल्कुल,
तो ये फसल के हिसाब से है, इसलिए डॉक्टर साहब अभी यहाँ सीधे नहीं बता सकते कि आपकी पंद्रह बीघे ज़मीन में कितना आपको लोन मिल सकता है, तो बैंक से ही आपको संपर्क करना पड़ेगा।
हाँ हाँ। इसके अलावा एक चीज़ और मैं इसमें जोड़ना चाहूँगा कि जैसे उदाहरण के तौर पर एक धान के एक बीघे की लागत अगर उस डिस्ट्रिक्ट में पचास हज़ार तय की है तो उसमें कुछ और चीज़ें जोड़ी जाती हैं, जैसे उसके विपणन से संबंधित है, उसके क्या बोलते हैं, आपको अगर अपनी कंजम्पशन या जो घर की और ज़रूरतें हैं उनको भी ध्यान में रखा जाता है।
जी।
दस परसेंट प्लस बीस परसेंट, दस परसेंट होता है उसके कंजम्पशन नीड के लिए के लिए होता है, और बीस परसेंट होता है उसके जैसे रिपेयर एंड मेंटेनेंस के लिए।
खपत जो करते हैं। हम्म।
तो वो ऐसे पाँच हज़ार आपका कंजम्पशन नीड के लिए हो गया और बीस परसेंट का मतलब दस हज़ार रुपये उसके जो रिपेयर एंड मेंटेनेंस के लिए हो गया।
जी।
उम्मीद करते हैं कि राजवीर जी को उनके सवाल का जवाब मिल गया होगा, लेकिन यहाँ पर हम उन्हें ये भी बताना चाहेंगे कि ये डॉक्टर साहब ने जो बताया ये सिर्फ आपको एक समझाने के तौर पे एक उदाहरण बताया है।
बिल्कुल।
सही लिमिट जानने के लिए आप अपने पास के बैंक में ज़रूर संपर्क करें। कार्यक्रम चल रहा है किसान की बात और यहाँ पर लेते हैं एक छोटा सा विराम।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना।
मिलेगा पेंशन का सहारा, कृषक ना होगा बेसहारा, जुड़ेगा खुशियों से नाता, कटेगा सुख से बुढ़ापा, सुरक्षित होगा अन्नदाता, सुरक्षित होगा अन्नदाता।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना से लघु सीमांत किसानों का भविष्य होगा सुरक्षित।
और 60 वर्ष की आयु से तीन हजार रूपए मासिक पेंशन होगी सुनिश्चित।
पचपन रुपए से दो सौ रुपए की मासिक किश्त देकर प्रवेश कर सकते हैं 18 से 40 वर्ष तक के किसान।
इस अंशदायक योजना में सरकार देगी बराबर का योगदान।
सभी किसान भाई बहन इस योजना के लाभ के लिए जन सेवा केंद्र में जाएं।
और अपना निशुल्क नामांकन कराएं।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना अन्नदाता के परिश्रम को संबल, पेंशन से सुरक्षित उनका कर। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी।
एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है कार्यक्रम किसान की बात में और आज हम कार्यक्रम किसान की बात में बातचीत कर रहे हैं किसान क्रेडिट कार्ड किसानों के लिए लाभकारी, और इस विषय पर हमारे साथ विशेषज्ञ मौजूद हैं डॉक्टर प्रेमचंद, जो कि वरिष्ठ वैज्ञानिक हैं भारतीय अर्थशास्त्र एवं नीति अनुसंधान संस्थान पूसा नई दिल्ली से।
अब हम ये जानना चाहेंगे, जैसे कि आपने बताया कि हमारे किसान भाई के दिमाग में ये होता है इतनी ज़मीन है, तो ये किस प्रकार से कोई कमेटी तय करती है जब फॉर्म भर देते हैं, कैसे होता है?
आप बैंक में एक Agriculture ऑफिसर होता है, वो उसका ड्यूटी ये होता है कि वो इवेलुएट करता है जाके एप्लीकेशन और Farmer के जो डॉक्यूमेंट है वो भी चेक करता है, उसको फिजिकली वेरीफाई भी करता है और उसके बेसिस पे वो फिर फर्दर लोन का सैंक्शन हो।
हम्म। पूरा मूल्यांकन उनको करना होता है।
हाँ बिल्कुल मूल्यांकन होता है।
हम्म। अच्छा, जो इसमें जो क्रेडिट कार्ड हमारे किसान भाई ने बनवा लिया, उसके बाद उसकी लिमिट भी हो गई कि इतने रुपए आपको मिलेंगे, तो वो सारे रुपए उसे एकदम मिलेंगे या वो किस्तों में ले पाएंगे?
हाँ जी। हम्म।
दूसरी बात, उसको वो एक किस्त में ही देना पड़ेगा या बीच बीच में जैसे पैसे आते हैं फसल के ऐसे भी दे सकता है?
बिल्कुल वो स्वतंत्र है, एक जगह नहीं, एक बार नहीं, वो कितनी भी बार विड्रॉ कर सकता है, उसकी कोई लिमिट नहीं है। और जैसा हमारा नॉर्मल क्रेडिट कार्ड है उसी क्रेडिट कार्ड की तरह से जैसे थोड़े थोड़े भी निकाल सकता है। इसके अलावा अगर वो खाद खरीदने जाना है और वहाँ अगर पीओएस मशीन है तो वो वहाँ भी यूज़ कर सकता है।
हाँ, तो वो मशीन का इस्तेमाल करके भी उसे कटवा सकता है कितनी बार भी। तो देना कितने दिन के अंदर होता है?
देखो, देने के लिए ऐसा है कि इसका एक साइकिल होता है, जैसे अपना नॉर्मल क्रेडिट कार्ड का मंथली बिलिंग साइकिल होता है, इसी तरह से किसान क्रेडिट का जो साइकिल होता है वो एक साल का होता है, तीन सौ पैंसठ दिन का।
नहीं, आप एक उदाहरण दे के बताएं प्लीज, क्योंकि मान लीजिए आज उसको सैंक्शन हुआ है लोन,
हाँ हाँ, तो आज सैंक्शन हुआ है, आज 20 जुलाई को सैंक्शन हुआ है, तो उसको 20 जुलाई से पहले पहले, 20 जुलाई 2025 से पहले पहले उसको वापस कर देना है।
यानी 19 जुलाई दो,
हाँ हाँ, 2025 तक पे करना है। वो क्यों मैं ऐसा बता रहा हूँ, क्योंकि उसके अपने फ़ायदे हैं। उसको आ, अगर इसमें क्या होता है कि बैंक के नॉर्मली 9% के आसपास चार्जेस होते हैं, लेकिन उन बैंकों को इंटरेस्ट सब्सिडी मिलता है जो डायरेक्ट बैंक को जाती है और बैंक काश्तकार को वो सात परसेंट पे देता है।
जी, हम्म,
इसके अलावा अगर वो टाइमली पे करता है तो वो तीन परसेंट की काश्तकार को और उसमें छूट मिलती है, जो मतलब इफेक्टिवली बोले तो उसमें चार परसेंट पे पे मिलता है। वो तभी मिलता है जब वो अगर टाइम पे पे करता है, और वो तीन सौ पैंसठ के अंदर अंदर अगर पे करता है तो वो इसका मतलब वो रिन्यू करवा सकता है।
तीन सौ पैंसठ दिन के अंदर दे देगा। तीन सौ पैंसठ दिन में वापस करता है तो उसको छूट मिल जाएगी, चार परसेंट पर ही वो ब्याज पे मिलेगा।
हाँ, ब्याज में, हाँ बिल्कुल,
और अगर वो तीन सौ पैंसठ दिन क्रॉस कर जाता है, क्योंकि किसान का काम ऐसा ही है, कई बार फसल नहीं बिकी है कुछ है, तो उसके बाद आपने क्या बताया है वो भी एक बार फिर बता दीजिए।
हाँ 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 हाँ, वो देखो ऐसा है, उस केस में फिर नॉर्मल जो टर्म लोन है उनकी इंटरेस्ट उनके लिए लागू होती है फिर।
मतलब जो है फिर ज़्यादा ब्याज देना पड़ेगा, जो लगभग नौ प्रतिशत के आसपास है, तो किसान भाइयों को वो तीन सौ पैंसठ दिन के अंदर ही दे देना चाहिए।
हाँ बिल्कुल, हाँ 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 बिल्कुल, ये ये इस विशेष ध्यान रखने की ज़रूरत है कि वो अपना समय से उसका भुगतान करें।
अच्छा अच्छा, ये जो सारा हमारे किसान भाई कई तो अनपढ़ भी हैं और ये डिजिटली चीज़ों को चलाना नहीं जानते हैं, कई बार ये डर लगता है कि किसी तरह का फ्रॉड हो सकता है।
हाँ हाँ हाँ,
एक फ़ोन लाइन पर हमारे श्रोता हैं, पहले उन्हें ले लेते हैं। हेलो
हाँ जी सर, नमस्कार सर।
जी, नमस्कार, स्वागत है आपका कार्यक्रम में, क्या जानना चाहते हैं?
सर कि 2015 में मेरे पिताजी किसान क्रेडिट के आधार पर कुछ करवा कर किसी को दिए थे कृषि को, तो उन्होंने उसको भरा नहीं, वो एक्सेप्ट तो करते हैं लेकिन उन्होंने भरा नहीं है अभी तक। तो और पिताजी हमारे गुजर गए 2016 में, तभी उसका क्या होना चाहिए, कैसे क्या करना पड़ेगा?
आप एक बार बैंक से संपर्क करें और उनसे जानें कि अभी क्या बकाया है, है ना, क्योंकि ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखनी चाहिए कि हमें जैसे मैंने पहले भी बताया कि उसका समय पे भुगतान किसी कारणवश अगर हम विलंबित भी हो गए तो हमें जाके और ब्रांच से कांटेक्ट करना चाहिए, क्योंकि बैंक को पूरा अधिकार होता है, अगर आपने समय से नहीं किया तो वो अपने राइट यूज़ करते हैं। तो उस केस में आगे आपको परेशानी ना हो और आपका जो ब्याज ना बने, साथ ही मतलब इससे साख भी खराब होती है, तो वो साख आपकी खराब ना हो, इसलिए ज़रूरी है कि आप उसको, उसके लिए ब्रांच से कांटेक्ट करें और समय से भुगतान करने का कोशिश करें।
हम्म। बैंक में जाएंगे तो समाधान, बैंक में जाएंगे समाधान मिल जाएगा।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हाँ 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 हाँ
तो हम बात कर रहे थे डॉक्टर साहब कि कई भाई डरते हैं कि साइबर अटैक होते हैं, ऐसी हो जाती हैं कई घटनाएं, लेने से डरते हैं, उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
बिल्कुल, हाँ जी हाँ जी। देखिए ऐसा है कि इस तकनीकी के युग में कुछ चीज़ें हैं जिसको ध्यान रखना चाहिए।
हम्म।
हमारे तकनीकी ने हमारे काम आसान किए हैं, लेकिन इसके साथ ही जैसे मैंने बोला कि वो ऑनलाइन अप्लाई कर सकता है और ऑनलाइन मिल सकता है, लेकिन इसके साथ ही उसको बहुत सारी सावधानी रखने की ज़रूरत होती है।
बिल्कुल, जाने की जरूरत नहीं है। हम्म।
लोन में जो कृषि किसान क्रेडिट कार्ड है उसमें इन जनरल भी कुछ चीज़ें ध्यान में रखने की होती हैं।
जी।
एक तो उसको अपने कार्ड की डिटेल किसी से शेयर नहीं करना किसी भी तरीके से,
जी।
हम्म।
क्योंकि आज फ्रॉड इस लेवल का हो गया है कि आपको ऐसे बताएगा कि बैंक से हूँ, आपको इस तरह से आपको विश्वास दिलाएगा कि मैं बिल्कुल बैंक से हूँ।
हम्म हम्म।
हम्म।
और कभी-कभी क्या होता है कि आजकल तो इतनी सारी तकनीकी आ गई कि आपकी आवाज़ क्लोन कर लेगा, बैंक के मैनेजर की आवाज़ क्लोन कर लेगा और उस तरह से आपसे इंफॉर्मेशन पूछ लेगा। किसी भी सूरत में आपको कार्ड की डिटेल, बैंक की डिटेल कुछ भी देना नहीं है।
हम्म।
अगर आपको हो सके तो आप ब्रांच में इस तरह की अगर कुछ आता है तो ब्रांच से ज़रूर कांटेक्ट करें।
जी।
और दूसरा चीज़ मैं ये बताऊंगा कि आवश्यकता से अधिक लोन ना लें, क्योंकि वो आपको ही पे करना है। तीसरा चीज़ है कि उसमें कुछ आपकी घरेलू आवश्यकताओं के लिए भी लोन होता है, लेकिन कोशिश करनी चाहिए कि उसको आप अपनी खेती से संबंधित या उन्नत तकनीकी से संबंधित ही उपयोग करें, क्योंकि उसी से आपका फायदा होना है।
हम्म।
चौथी चीज़ है कि जब आप लोन लें तो कुछ कुछ चीज़ें सरकार ने भी कुछ प्रमोट करती है, जैसे कुछ आपकी इंश्योरेंस है वो फसल की है और उन सब चीज़ों की फसल की है, इसके साथ
हम्म।
जी।
में संपत्ति की है, इसके अलावा खुद की इंश्योरेंस है, उसको आपको लेना चाहिए।
हम्म हम्म।
और लेने के साथ में उसमें बैंक का जो क्रेडिट कार्ड होता है वो केसीसी होता है, उसमें इसका भी प्रोविजन है कि आपको इंश्योरेंस की प्रीमियम भी उसमें ऐड हो सकती है, कवर हो सकती है। तो इसलिए ये सब चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए कि आप इंश्योरेंस का फसल की करवाएं।
जी और
और सबसे बड़ी बात यह है, सरकार से पैसा लेंगे तो वो देना भी बहुत ज़रूरी है, उसमें देरी भी नहीं करनी चाहिए जब आपके पास पैसा आ जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल, देनी भी नहीं, बिल्कुल
हाँ कोमल।
जी अ, अ, मैं डॉक्टर साहब ये जानना चाहते हैं कि जैसे हमारे किसान हैं, क्या इसका उपयोग, ये जो कि- अ, किसान क्रेडिट कार्ड से मिलने वाला जो पैसा है, इसका उपयोग सिर्फ वो अ, खाद पानी के लिए ही कर सकते हैं, बीज के लिए कर सकते हैं, या किसी तरह के कोई संयंत्र या उन्नत तकनीक का इस्तेमाल करने के लिए किसी और चीज़ के लिए भी कर सकता है?
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल आ, जैसा कि मैंने बताया कि 20 परसेंट रिपेयर मेंटेनेंस और उपकरणों के लिए भी होता है। इसके अलावा कोई अगर बड़ा इन्वेस्टमेंट जो बोलते हैं, अगर उसने कोई बड़ा ट्रैक्टर लेना है तो उसके लिए भी होता है।
हम्म, हम्म।
लेकिन उसकी जो किसान क्रेडिट कार्ड में जो बोलते हैं दो तरीके की की चीज़ें होती है। उसमें एक होता है शॉर्ट टर्म लोन और एक होता है टर्म लोन, मतलब लॉन्ग टर्म लोन होता है, जिसमें क्या होता है कि जैसे इन्वेस्टमेंट की, जैसे मैंने बताया कि ट्रैक्टर आदि के लिए होता है, तो दोनों की ना इंटरेस्ट रेट अलग होती है।
जी।
तो और उसका पेमेंट, रीपेमेंट और वो डिसबर्समेंट भी इसी हिसाब से होता है, लेकिन मिल सकता है। इसके अलावा अगर कोई काश्तकार अगर पशुधन के लिए अलग से, से किसान क्रेडिट कार्ड बनाना चाहे तो सरकार ने अभी किसान क्रेडिट कार्ड पशुधन के लिए भी व्यवस्था की है, मछली पालन के लिए है, मुर्गी पालन के लिए है, तो वो भी किसान क्रेडिट कार्ड में आ सकता है। और उसके लिए या तो आप छोटा मोटा हो तो आप अपने किसान क्रेडिट कार्ड में ही प्रोविजन कर सकते हैं, या फिर अलग से पशुधन का एक अलग से किसान क्रेडिट कार्ड से।
जी।
डॉक्टर साहब, कुछ ऐसे प्रोजेक्ट हैं जो ज़्यादा पैसे उसमें लगते हैं, जैसे मधुमक्खी पालन कोई करना चाहता है और उसका जो है ना एक प्रोजेक्ट है वो तो काफ़ी ज़्यादा पैसा लगाना पड़ेगा, तो क्या उसके लिए भी दे सकते हैं?
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। हाँ बिल्कुल, किसान क्रेडिट की लिमिट में ना आप उसको जोड़ सकते हैं और वो वो कवर हो सकता है। लेकिन क्या होता है कि जैसे आपका इंटरेस्ट रेट का इसका किसान क्रेडिट कार्ड का ठीक ही होता है, मतलब जैसे मैंने बोला कि उसको लिमिट में ही होता है, लेकिन जो इंटरेस्ट सबवेंशन और रीपेमेंट जो बोलते हैं कि टाइमली पेमेंट के लिए जो इंसेंटिव मिलता है तीन परसेंट का, वो आपको तीन लाख रुपए तक ही मिलेगा। उसके अलावा जो नॉर्मल रेट्स हैं वो लगेंगे।
हाँ, तो जैसे कि हाइड्रोपोनिक जैसी स्कीम है उसमें भी थोड़ा सा ज़्यादा ही खर्च करना पड़ता है।
हाँ बिल्कुल। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, इस तरह के ले सकते हैं।
तो हम यही कहेंगे अपने किसान भाइयों को कि ज़रूरत के समय किसी के पास जाना ना पड़े, आप सीधे बैंक से जा कर के अपना पैसा ले सकते हैं और समय से कम ऋण दे करके, उसका दर दे करके आप उसका भुगतान कर सकते हैं। बहुत अच्छी योजना सरकार की है, इसका लाभ आप उठाएं और हमें उम्मीद है कि डॉक्टर साहब ने जो जानकारी आपको दी विस्तार से, वो आपके लिए लाभकारी होगी। डॉक्टर प्रेमचंद जी, आप हमारे कार्यक्रम में आए और इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमारे श्रोताओं को दी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद धन्यवाद।
कोमल, अब घड़ी की सुइयों से मिल गया इशारा कि कार्यक्रम का समय समाप्त हो रहा है हमारा, तो अपने दोस्तों से चाहते हैं इजाज़त।
जी।
सभी श्रोताओं को नमस्कार।
नमस्कार।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक थे कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।